लेकर साइंस की एक और बहुत इंट्रेस्टिंग क्लास जिसमें हम आंगे के जो टॉपिक हैं कॉश्चन आंसर्स हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए सुरू करते हैं जैहिंद, वंदे मातरम, लाश्ट क्लासेज में हमने कॉनवेक्स और कॉनकेव लेंस के बारे में मिरर्स के बारे में सारी डिटेलिंग, इमेज फॉर्मिशन पढ़ ली है अब हम बात करने वाले हैं पावर ओफ लेंस के बारे में जो की काफी एक important topic है इस chapter का, ठीक है? तो हम अब बात करेंगे power of lens के बारे में कि ये power of lens होता क्या है? देखेगा, जब मैं आपको lens के बारे में या image formation के बारे में explain कर रहा था तो मैंने एक बात आप से कही थी क्या बात मैंने आप से कही थी? कि जो convex lens होता है या concave lens होता है है ना? convex lens जो है, वो light को converge करता है मतलब, जो focus है, उस पर point करता है है ना? मतलब, ये एक जो convex lens है, वो एक converging lens है और ये जो concave lens है, ये light rays को diverge करता है ठीक है? मतलब, फैलाता है तो भई, तो इसका मतलब क्या हुआ है? क्या हुआ कि convex lens, converging है concave lens, diverging है फैलाता है तो आप देखिए, ये जो इनकी converging और diverging जो property है इसी के कारण जो है हम image formation को draw कर पाते हैं ये आप लोगों ने अच्छी तरीके से देखा है जब मैंने आपको image formation explain की थी है ना? तो यही से एक definition निकल कर आती है कि ये जो lenses हैं हमारे convex और concave lens ये जितना एक light ray को converge या diverge करते हैं उसे ही जो है हम power of lens कहते हैं समझारी बात power of lens क्या है simple सी बात है जो lens जितना ज़्यादा converge करेगा या diverge करेगा light ray को वो उसकी power होगी simple सी बात है है ना? तो definition निकल कर आती है power of lens की the degree of of converging or diverging a light ray the degree of converging or diverging a light ray is termed as power of lens ठीक है? मतलब एक lens जितना एक light ray को converge करता है या diverge करता है उसे हम उसका power कहते है और इसको so किया जाता है it is denoted by p ठीक है? ये एक definition हमने देखी अब एक और बड़ी simple सी definition है जिसमें हम बात करते है focal length की ठीक है? किसकी बात करते हैं? focal length की ये जो focal length है इस focal length पर जो lens की power है वो बहुत जादा dependent होती है जितना जादा या कम focus होगा उतना ही जादा वो lens जो है वो diverging होगा या converging होगा ठीक है? अब ये क्यों मैं बोल रहा हूँ? क्यों क्यों हमें मालुम है कि एक object की position या image की position जो है वो जब भी मैंने draw की है तो आपको focus के बारे में जरूर explain किया है या focus के बारे में जरूर hint किया है या आप उन examples या उन questions से भी समझ सकते हों जो कि मैंने पिछले questions में समझाया था तो ये जो power of lens है ये dependent होती है focus पर भी focal length पर भी focus नहीं बोले जहीं focal length पर भी तो यहाँ पर एक और definition इसके निकल कर आती है और वो है यहाँ मैं इसको अलग कर देता हूं the power of a lens is reciprocal of its focal length ठीक है मतलब जो power of lens है वो focal length का reciprocal होती है यहाँ हम ऐसा भी बोल सकते है the reciprocal of focal length is called power of lens है ना यहाँ पर मैंने एक simple statement लिख दी है कि the power of lens is reciprocal reciprocal of its focal length लेकिन यदी मैं definition wise बोलता हूं तो मुझे क्या लिखना हो गए यहाँ पर the reciprocal of focal length of a lens is called the power of lens ठीक है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूं in other words in other words इसको मैं लिखूंगा the reciprocal of focal length of a lens is power of lens simple है ठीक है ना तो यह लिख दिया हमने power of lens इसको denote किससे करते है P से तो यहाँ पर इस definition के according हमें एक formula जो है देखने को मिलता है और यह formula क्या निकल कराता है P that means power of lens is equals to reciprocal of focal length that means 1 upon F और यह जो focal length होगी यह हमेशा हमें लेनी है किसमे meter में इस चीज़ का ध्यान रखेगा यह focal length हमेशा लेनी है हमें meter में क्योंकि जो focal length है वो भी एक distance है और distance का SI unit meter होता है तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि focal length हमेशा चाहे centimeter में दी हो बट उसे हमें convert करना होगा किसमे meter में जब भी हम इसके question करेंगे तो इस जो बात मैंने आपको बोली है इसका आपको ध्यान रखना है ठीक है तो यह हमारे सामने definition निकल कर आई अब यह तो मैंने definition लिख दी यदि focal length का SI unit meter है तो जो हमारे सामने P है that means power of length है उसका SI unit क्या होता है तो यह भी हम देख लेते हैं SI unit of power of length is diopter ठीक है बिल्कुल सिंपल है कि भाई जो power of length है उसका SI unit होता है diopter जैसे कि focal length का meter है और focal length का reciprocal होता है power of length और इसका SI unit क्या होता है diopter तो यह था power of length अब power of length का कहा use होता है यह मैं आपको बता देता हूँ अभी फिर बाद में और अच्छे से उसके बारे में discuss कर लेंगे क्योंकि next chapter में यह power of length के बारे में बहुत सारी चीज़ें जो है हमें भी discuss करनी है तो आपने देखा होगा कि जो aspects होते हैं जो आप चस्म वगरा लगाते हैं जिनको eyes में problem होती है दूर का नहीं दिखना या pass का नहीं दिखना उसको भी कुछ terminology से समझाऊँगा मैं आपको अगले chapter में तो उसके लिए doctor आपको एक lens बना के देता है आपके जो spec आप लगा रहे हैं उसमें एक lens लगा होता है जिसमें आपकी eye के according एक correctness के लिए lens लगा होता है 0.5 plus 1 minus 1 something इस टाइप के कुछ है ना तो ये उनकी power कहलाती है अब इसको कैसे समझा जाता है कैसे निकाला जाता है तो ये next chapter में है वो मैं आपको बता दूगा फिलाल अभी के लिए तो ये power of lens इतना ही था अब हम बात कर लेते हैं question answers की question answer में जो internal का first question है पहले मैं उसके बारे में आपसे discuss कर लूँ internal का हमारा question number one इतना कोई descriptive या खतरनाक टाइप का answer नहीं है इसका तो normally हम discuss कर लेते हैं question मैं ने खिर लिखा रखा हुआ है a ray of light traveling in air enters obliquely into water मतलब एक light ray है ये एक light ray है ये भई air में पास हो रही है है ना यहां से जो है ये water याने second medium आ गया अब आप ये खुद सोचिए मैंने आपको पहले ही बताया था जब मैं आपको refraction समझा रहा था तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि refraction is dependent on the density of the medium अब air जो है in comparison to water rarer medium है ठीक है और ये dense medium है तो जैसे ही ये light ray जो है air से water की तरफ मूब होगी वैसे ही क्योंकि ये रेर से dense में मूब हो रही है ये towards the normal bend हो जाएगी ठीक है न ये चीज़ मैंने आपको explain की है तो अब question और आंगे पढ़ लेते हैं does the light ray bend towards the normal or away from the normal why तो भाई simple से न न पूछा है कि इस condition में ये light ray जो है वो normal के towards bend होगी या normal से away bend होगी तो आप खुद ही इसका answer दे सकते हैं moves towards the normal ठीक है ये answer होगा इसका कि भाई क्योंकि वाटर जो है वो dance medium है और air जो है रेयर मीडियम है तो जो light ray होगी जैसे ही रेयर से dance medium में आती है है और water जो है वो air के comparison में dancer है तो उस condition में ये जो light ray है ये normal के तरफ move हो जाती है बिल्कुल simple सांसर है ठीक क्योंकि reflection में ये चीज हमने पढ़ी हुई है चला next question की हम बात कर लेते हैं next question एक numerical question है इसको पहले मैं solve करूँगा उसके बाद आपको explain कर दूँगा तो यहां आप देखिए कि जो ये question था जिसमें लिखा हुआ था कि light enters from air to glass having a refractive index 1.50 what is the speed of light in the glass if the speed of light in vacuum is 3 into 10 ratio to the power 8 meter per second तो देखिए refractive index ये solution में लिखा हुआ है कि refractive index when light moves from air to glass is 1.50 मतलब light of air or light sorry speed of light in air and speed of light in glass का जो index जो जो रेशो आया है वो है 1.5 ठीक है अब भई हमें given क्या है तो given है हमें कि जो light की जो speed है vacuum और air vacuum में कितनी होती है तो vacuum और air में लगभग speed जो है approximately जो speed है वो same होती है that is 3 into 10 ratio to the power 8 meter per second अब तो देखें भई ठीक है since light travels from air to glass light जो पास हो रही है वो air से glass में पास हो रही है मतलब जो हमारा refractive index निकला हुआ है 1.50 उसमें पहले medium जो air था बाद में glass था तो by the definition of refractive index या जो हम ratio वाली बात करते हैं तो उसके थ्रूँ यदि हम यह apply करते हैं तो पहले हम क्या लेखेंगे air की speed then air में speed और फ़र बाद में glass में और उनका जो एक value आता है ratio आता है वो आता है 1.5 अब यहाँ पर दिखिया आप speed of light in air यह हमने assume किया है कि वहाँ exactly vacuum की जितना ही होता है तो मैंने यहाँ पर put कर दिया और मैंने इसको short में लिखा lg that means speed of light in glass okay कोई ऐसा sign होता नहीं बट मैंने उसको लिखा हुआ है in short क्योंकि यहाँ पर जगा कम है तो यहाँ पर 1.5 है equal अब मैंने transpose किया यह divide में आएगा यह multiply में जाएगा यह आपको बनता है divide किया हमने 3 को आप 1.5 से divide करेंगे 2 times divide होगा तब यहाँ से भई निकल के आता है कि speed in glass of light है 2 into 10 raise to the power 8 meter per second बिल्कुल simple सा solution था mathematical question था यह न तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर 3 है यहाँ पर 2 है आप divide करेंगे 1.5 ही आने वाला है 10 to the power 8 तो है बुदोनों में cancel out हो जाएगा तो यह solution वाला question है जो कि important है यदि हम exam के purpose से बात करते हैं तो अब हम next questions की बात कर लेते हैं जो कि optical density based एक question है तो देखिए पहले मैं आपको optical density एक बार explain कर दूँ कि optical density क्या होती है एक बार हम optical density के बारे में बात करना है बहुत कोई खास ऐसा topic नहीं है कि बहुत important हो लेकिन हमारे chapter में है तो बात कर लेते हैं इसके बारे में देखिए optical density से मतलब यह है कि कोई भी medium किस limit तक light को pass होने देता है किस speed तक light को pass होने देता है है यह depend करेगा कि वो जो medium है वो कितना dense है या कितना rare है कोई भी medium जतना ज़्यादा rare होगा वो उतनी speed से light को पास होने देगा जबकि जिस medium में density या जिस medium के density जादा होती जाएगी उसमें जो light की speed होगी वो कम होगी जैसे कि हम बात करते हैं air फिर air के बाद water यदि हम ले लें फिर water के बाद यदि हम glass slab लेते हैं तो आप देखेंगे कि air में जो light की speed है वो बहुत ज़्यादा है क्यों क्यों क्योंकि यह जो है rare medium है बट जब हम water की तरफ देखते हैं तो water में जो है यह speed थोड़ी कम हो जाती है और क्यों क्यों क्योंकि यह जो है in comparison to air dancer medium है और वहीं जब हम फिर जब glass slab की बात करते हैं या diamond की बात करते हैं तो diamond है ना क्योंकि density ज्यादा है तो यह कहलाता है optical density optical density कम है डाट मेंस के जो medium है वो rare है तो वहाँ पर जो light ray है वो speedly pass होगी जबके जो optical dense medium होते हैं उनमें light की speed कम होती है तो समझ गये आप मेरी बात अब इस question में उन्होंने पूछा है दो चीजें उन्होंने पूछी है के highly highest optical dense और lowest optical dense medium के नाम बताने हैं आपको question number third में तो highest और lowest optically dense medium के हम नाम लख लेते हैं तो highest optically dense medium है diamond मैंने आपको अभी बताया था और lowest जो optically dense medium है वो है air ठीक है क्यों क्योंकि ये rare है और ये dense medium है जो कि अभी optical density हम देख रहे थे अब हम बात कर लेते हैं अगले question की अगला question थोड़ा simple है उन्होंने पूछा है यहां पर तीन medium हमको दिया हुगा है water दिया हुगा है turpentine दिया हुगा है kerosene oil दिया है और उन्होंने बोला है कि light इन तीनों मैंसे जो है किस medium में ज्यादा fastly travel करेगी ठीक है अब मैंने अब भी आपको बताया कि जो medium rare होगा उसमें light ray fastly move करेगी अब मैं आपके सामने तीनों medium लिख देता हूं air turpentine और kerosene तो air आपको मालू भी यह turpentine जो है यह liquids है turpentine हो चाहिए kerosene हो यह liquids है oil form में होते हैं जबके air आपको मालू है air gaseous form है तो यदि हम इन तीनों के comparison की बात करते हैं तो हमें वैसे भी पता है यदि हम basic अपने देखते हैं 8th 9th class का तो हमें मालू है कि जो air है उसमें जो molecules होते हैं जो particles होते हैं वो बहुत दूर-दूर होते हैं इनकी density जो है वो rare होती है particles की हम बात करें तो क्योंकि air जो है rare medium है जबकि यह जो turpentine and kerosene oil ठीक है यह इसका answer है बहुत कुछ ज़्याद है इन्होंने पूछा भी नहीं है हमसे इतना ही पूछा था चल अब next question की बात हम कर लेते हैं last question में इन्होंने बोला है कि diamond का जो refractive index है वो 2.42 होता है इसका क्या मतलब है है ना the refractive index of diamond is 2.42 तो हमें explain करता है explain करना है कि यह 2.42 refractive index होने का मतलब क्या है है ना चल तो यह है question number 5 इस page का last question है internal questions की हम बात कर रहे है तो अब देखिए optical density diamond की optical density 2.52 है 2.42 है sorry refractive index जो है इसका 2.42 है और मैंने आपसे बोला था कि जो diamond है वो highest optically dense medium होता है मतलब कि सबसे ज्यादा dense medium में आता है और इसकी optical dense इसका refractive index है 2.42 अब क्योंकि highly dense medium है तो क्या होगा यह चीज़ शो करती है this refractive index shows that it is highly optically dense medium है ना यह जो refractive index को आपको देख रहा है इसका मतलब यह है कि भाई यह यह optically dense medium है अब क्योंकि यह एक highly optically dense medium है तो यह काफी है हमें इतना समझाने के लिए कि इसमें जो light ray का travel होना है वह fastest नहीं होगा slowest होगा light तो हमें दूसरी चीज यहां समझ में आती है light travels slower in diamond than other medium medium ठीक है यह आपको एक ही आंसर में लिखना है मैंने के वाल आपको उस 2.42 का मतलब समझाने के लिए दो चीजे लिखी है कि इस refractive index का मतलब है कि यह highly optically dense medium है अब क्योंकि highly optically dense medium है इसलिए जो उसमें light ray travel करेगी वह slower होगी other mediums के comparison में ठीक है तो यह इतनी जो बाते थी इतने question answers मुझे आपको explain करना था इस वीडियो में बाकी जो है मैं आपको अगले वीडियो में समझाओंगा कि अगले question answers में क्या क्या चीजे हैं तो अभी के लिए फिलाल इतना ही बने रहिए मेरे साथ घर पर रहिए सौस्त रहिए और पढ़ाई ऐसे ही जारी रखिए क्योंकि अब जून का मैना भी लगभग half end होने वाला है तो अब थोड़ा सा speed बढ़ाएं आप अपनी जैहिंद के बंदे मात्रम मिलते हैं next class में